सब्सक्राइब कीजिए e-selling यान YouTube चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करके all notifications को on कीजिए ताकि आपको online selling से जोड़े सबी वीडियो सबसे पहले मिलते रहें नमस्कार दोस्तों मेरे नाम हिमानशू और आप सब का स्वागत है मेरे YouTube चैनल e-selling यान में दोस्तों अगर आप Amazon Flipkart जैसे किसी भी marketplace पर online sell करते हो और आप भी अपने orders grow करना चाते हो आप भी चाते हो आप Delhi के 100-200 order dispatch करो तो ये वीडियो आपके लिए है मैं इस वीडियो में आपके साथ 7 tips शेयर करूँगा जिनको आपको follow करना है और इससे आपकी sales, आपकी online sales definitely भड़ने वाली है तो बिना देरी कर ये वीडियो शुरू करते हैं पहली tip है product listing SEO and optimization आप जो भी product marketplace पर online list कर रहे हैं तो आपको हमेशद 3-4 बातों का ध्यान रखना है सबसे पहले आपकी image की quality एकदम अच्छी होनी चाहिए आपको product के 4 तरफ से image capture करके upload करने है white background के साथ upload करने है और एकदम clear upload करने है दूसरा चीज आपका title एकदम attractive होना चाहिए क्योंकि title और image ही है जिसे देखकर customer आपके product की बाकी details check out करता है तो आपको title एकदम attractive रखना है अपनों product के बारे में information provide करनी है और description में कोई भी फालतू बात नहीं लिखनी बिल्कुल product के बारे में जो भी accurate information हो वो describe करनी है इससे आपके product listing की visibility भी बढ़ जाती है marketplace की search algorithm में आपके product के आने की chances भढ़ जाते है तो product डिखने भी जादा लग जाता है और ये तो एक golden ruler की अगर आपका product जादा दिखता है marketplace पर तो definitely वो बिखना तो है यह फिर जादा दूसरी tip है advertisement और promotions friends आपको अपने product के advertisement run करने है इन marketplace पर लेकिन आपको एकदम शुरुआत से advertisement run नहीं करने जैसा मैंने आपको पहले point में बताया कि आपको एकदम अपनी optimized product listing करनी है जब आप अपनी product listing एकदम accurate करोगे to the point करोगे तो आप एक बार आपको उसे check करना है कि उससे आपकी sales आ रही है या फिर नहीं आ रही है और फिर कुछ दिन बाद analysis करने के बाद आपको फिर उस product पर advertisement run कर सकते हो एक बात और friends आप याद रखिए जब भी आपका भी advertisement run करो तो आपको कभी भी ऐसे product पर advertisement run नहीं करना है जिसमें price competition हो मतलब अगर आपके जैसा product कोई और seller भी sell कर रहा है और अगर आप चा रहे हो कि आप उस product में advertisement run करोगे तो कोई फाइदा नहीं है क्योंकि अगर आप advertisement run करोगे और आपका product उन पर आ भी गया और आप मान कर चलिए आपका product 2-4 रुपे सस्ता हुआ भी तब भी जरूर नहीं customer आप इसे product खरी दे हो सकता है वो कि दूसरे seller से भी product खरी सकता है अगर उसके पास customer review और customer ratings वगारा भड़िया है तो क्योंकि आजकल customer बहुत ज़ादा उश्यार हो गए है और हर कोई customer review और rating देखकर ही product को purchase करता है तो इसलिए advertisement आपको कभी भी competitive product में तो नहीं करना है आपको advertisement हमेशे ऐसे product पर करना है जो कि आपके पास unique हो जिनके ज़ादा seller ना हो और बहुत ही minimum seller हो तो आपको ऐसे product के उपर advertisement करनी है campaign run करने है और campaign run करने के बाद आपको analysis करना है और जो भी negative keyword से उनको हटाना है ताकि आपका जो campaign है वो optimize है और आपको ज़ादा ROI मिले तीसरी tip है getting reviews अभी जैसे हमने दूसरे point में ही discuss किया कि customer ज़ादा तर उस product को prefer करता है जिसके पास reviews अच्छे होते हैं तो आपको भी अपने product के लिए reviews generate करने हैं अब आपको reviews कैसे लेने हैं कोई भी आपको सबसे पहले तो इसमें bribery वाला काम नहीं करना है आप product के उन पर sticker लगा सकते हैं और उसमें बिल्कुल friendly way में लिख सकते हैं कि अगर आपको product पसंद आया हो अगर आपको product पैकिंग पसंद आई हो अगर आपको product on time मिल गया हो तो आप product पर review कर दीजे आपको यही सबस English में mention कर देना है और अगर customer को वो चीज पसंद आई होगी तो customer definitely उस पर review देगा लेकिन जैसा कि मैंने अभी आपको बताया आपको इसमें कुछ भी ऐसा नहीं लिखना है कि आप उनको कोई लालस दे रहे हो इस review लेने के चक्कर में मैंने देखा एक दो बर मैंने भी order किया है तो seller बोलते हैं कि आपको 50 रुपीज पेटियम कैश कर देंगे अगर आप हमें 5 star rating दोगे तो यह बिल्कुल गलत तरीका है और against the policy है तो आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है दूसरी चीज़ आप free goodies भी बेश सकते हो अगर जैसे आपका कोई expensive product है 1000-2000 रुपे का product है तो आप 20-30 रुपे का कोई goodie अगर आप चाहो तो उसके साथ बेश सकते हो इससे customer happy feel करता है तो वो review देने के chances भी बहुत ज़ादा भर जाते है तो ये कुछ तरीके हैं जिनसे आप customer से review ले सकते हो फोर्थ tip है make combos आपको हमेशा अपनी inventory में कुछ combo product भी इन online platform पर list कर नहीं है combo product हमेशा customer के लिए भी और seller के लिए भी beneficial रहते है customer के लिए beneficial रहते हैं और seller के लिए इसलिए beneficial रहते हैं क्योंकि seller को ज़ादा margin मिलता है तो दोनों के लिए beneficial रहते हैं इसलिए आपको हमेशा अपनी inventory में कुछ combo product list करने है combo product के उपर मैं dedicatedly ये video बना चुका हूँ अगर आपने नहीं देखी है तो आप इस video को देख सकते हैं मैंने इसमें आपको सब कुछ combo product के बारे में बताया है आपको अगर कोई भी doubt हो combo product के regarding तो आप उस video को जरूँ चेक कर लिजेगा देखिए सबसे major advantage जो combo product का होता है वो यही होता है कि दो product पे एक ही shipping charge लगने वाला है मतलब आप एक product बेजते हो तो उस पे भी 70 रुपे लगेगा और आप दो product बेज रहे हो तब भी 70 रुपे लगेगा तो पर product जो shipping charge है को 35 रुपीज हो गया मतलब divide हो गया shipping charge दो product के बीच में तो friends इसलिए combo product में benefit रहता है आपको हमेशा combo product की भी product listing करनी चाहिए यह हमेशा benefit देते हैं और आपकी sales इससे बढ़ते ही बढ़ती है देखे friends अगर आप Amazon पर online sell करते हो तो आप अपने product को Amazon के FBA में जरूर भेजिए Amazon FBA में बेजने से आपकी orders बढ़ने ही बढ़ने है देखे कुछ product ऐसे होते हैं जो कि आप Amazon FBA में नहीं बेज सकते अगर हम उनको exception हटा दें उन exception को तो बाकी सभी product Amazon के FBA में भेजा जा सकता है और friends इससे मैंने देखा है कि जो seller से उनके orders बढ़ते हैं इसके अलावा अगर मैं Flipkart की बात करूँ तो Flipkart में Smart Fulfillment के थ्रू और Flipkart Fulfillment के थ्रू आप sell कर सकते हैं लेकिन ये invitation based program है अगर आप खुद से चाहे Smart Fulfillment या फिर Flipkart के warehouse में बेच के product sell करना तो ऐसा नहीं हो सकता आपको पहला as a normal seller अच्छी sales receive करनी होगी और फिर उसके बाद Flipkart आपको invite करेगा Smart Fulfillment में तो आप अपने warehouse से ही अपने product रखके Smart Fulfillment के थ्रू sell कर सकते हो और आपको FSHO tag मिल जाएगा और Flipkart Fulfillment में आप Flipkart के warehouse में बेच सकते हो लेकिन Amazon में आप Day 1 से ही Amazon FBA में बेच सकते हो मैंने काफी sellers के case में दिखा है इससे orders की growth होती ही है 6th point है huge discounts अगर आप private label brand के product sell कर रहे हो तो आपको अपने product पर अच्छे discounts देने है यह आजकल सभी customers का perception होता है कि जहाँ जादा discount मिलता है वहाँ पर customer attract होते हैं और वहाँ पर product purchase करने की जो power है customer की भढ़ जाती है वो product purchase कर लेते हैं तो इसलिए अगर आप private label brand के product भेजते हो तो आपको ऐसा दिखाना है कि आप अपने product पर 60% off दे रहे हो 70% off दे रहे हो आपने देखा होगा कि sale में ऐसे ही होता है up to 60% off, up to 70% off तो आपको भी अपने product पर huge discount देना ही है आपको जो last tip है वो है product analysis देखिए friends जब भी आप online selling करते हैं और किसी भी product को marketplace पर launch करते हैं तो आपको उस product की analysis करनी है product listing से पहले आपके competitor किस price point पर उस product को sell कर रहे हैं और उस जैसे product को sell कर रहे हैं और उसी साबसे आपको एक idea लेना है वैसे Amazon में कुछ product analysis के tool भी available है अगर आप कहोगे तो मैं next video में उसको बता दूँगा आप मुझे please comments में बताइए लेकिन friends आपको product analysis करनी है online listing करने से पहले जिससे कि आपकी जो orders है आपको एक idea लग जाए कि उस type के product की कितनी sell आइन marketplace पर और किस price point पर इस sell हो रहे हैं तो friends यही कुछ tips थी जो कि मैं को आपको इस वीडियो में देनी थी और आपको इनको follow करना है मैं guarantee से कहा रहा हूँ friends अगर आप कुछ tips भी follow कर लोगे तो आप खुछ से ही देखो कि आपकी जो number of orders है वो भढ़ रहे हैं और यही success मंत्र है इन e-commerce platform पर excel करने का successful होने का तो आपको यह follow करने है तो बस friends इस वीडियो में इतना ही वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो और helpful रही हो तो इस वीडियो को like कर दीजेगा अपने friends और family की साथ share भी कीजेगा और अगर आप मेरी चैनल पर नई हो और पहली बार आयो तो इस चैनल को subscribe कर दीजेगा क्योंकि मैं ऐसी ही online selling से जोड़ी videos अपने चैनल पर लाते रहता हूँ फिलाल अभी के लिए मैं चलता हूँ थेंक्यू